तो हेलो भाइयों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। तो आज हम बात करने वाले हैं डब्ल्यूपीएल मतलब women's IPL के बारे में। दोस्तों women's IPL का मैच नंबर पहला आज खेला जाएगा दोस्तों, गुजरात और वुमेंस और मुंबई वुमेंस के बीच में ये मैच खेला जाएगा। और दोस्तों ये मैच स्टार्ट होगा आज साढ़े सात बजे शाम को। और दोस्तों वेन्यू रहेगा doctor D Y Patil sports academy Mumbai का जो ग्राउंड है दोस्तों वो रहेगा। और आगे बढ़ा वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है दोस्तों कि इस, इस आईपीएल women's IPL में सीरीज़ में पूरा अच्छा विन करना चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कीजिए, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है और कमेंट सेक्शन में है, तो वहाँ से तुरंत ज्वाइन कर लीजिएगा दोस्तों, ठीक है, ताकि आपको मैं पूरा पूरा लाइनअप और जितने भी अपडेट्स हैं वहाँ पे प्रोवाइड कर सकूँ। एक्चुअली टीम अगर जो मेरी टीम से खेलना चाहते हैं मैं वही पोस्ट करता हूँ, ठीक है। चलो बात कर लेते हैं दोस्तों पिच रिपोर्ट की। तो पिच रिपोर्ट एक ऐसा रहेगा दोस्तों, फ्लैट सरफेस है और यहाँ पे दोस्तों आपको स्पिन यहाँ पे रोल करते हुए दिख सकता है, ठीक है। थोड़ा सा फास्ट बॉलर को स्ट्रगल हो सकता है विकेट लेने में, लेकिन स्पिन काफ़ी अच्छा करेगा। वेन्यू रिकॉर्ड की बात करें इस सीजन दोस्तों, तो सीधे यहाँ पे सात मैच हुए हैं, जिसमें बैटिंग फर्स्ट ने एक मैच जीता है, बैटिंग सेकंड ने यहाँ पे छः मैच विन किया। तो देख सकते हैं सेकंड बैटिंग करने वाले का कितना पड़ला भारी। एवरेज स्कोर 150 से 170 के बीच में आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों अब बात करते हैं यहाँ से गुजरात वुमेंस मतलब जी जी गुजरात जायंट्स वुमेंस के प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन के बारे में। दोस्तों यहाँ से ओपन करने चाहिए मोस्ट प्रोबेबली बेथ मुनी और सोफिया डंकली। फिर आएंगे दोस्तों हरलीन देओल, ठीक है। देख सकते हैं बेथ मुनी के टी ट्वेंटी के अस्सी मैच में 2202 रन है, 40 का एवरेज है और रिसेंट फॉर्म काफ़ी तगड़ा है इनका, देख सकते हो, ठीक है। इंपॉर्टेंट पिक बनते हैं ये। सोफिया डंकली थोड़ी अग्रेसिव प्लेयर हैं, अग्रेसिव खेलती हैं, आके हिटिंग करना ही इनको आता है, इतना हिटिंग ही करना जानती है अच्छे से। टी ट्वेंटी के तिरालीस मैच में चार सौ चौबीस, छः सौ चौबीस रन है और तीस का एवरेज है, एक विकेट है। रिसेंट फॉर्म उतना अच्छा खासा इनका नहीं रहा है, क्योंकि आई तो चली, चली तो चली, वरना फिर गई वाली है ये, ठीक है, धीरे धीरे नहीं खेलती है। हरलीन देओल देख सकते हैं टी ट्वेंटी के बाईस मैच में दो सौ पैंतालीस रन, छः विकेट इनके नाम है और रिसेंट फॉर्म आप देख सकते हैं छियालीस बारह दस not bat है। तो ये प्लेयर काफ़ी डिसेंट है, रखना चाहो तो टीम के लिए इम्पोर्टेंट है। उसके बाद दोस्तों यहाँ से आएंगे ए गार्डनर, देख सकते हैं टी ट्वेंटी इंटरनेशनल के बहत्तर मैच में एक हज़ार एक सौ सैंतालीस रन, चौंतीस का एवरेज, बावन विकेट इनके नाम है और रिसेंट फॉर्म काफ़ी ज़बरदस्त है दोस्तों। कैप्टनसी की most most of the important है कैप्टन के लिए, तो इनको रखना है, ठीक है, अपनी टीम में ज़रूर। उसके बाद दोस्तों दयालन हेमलता हैं, देख सकते हैं राइट हैंड बैट बैटिंग करती हैं और रिसेंट फॉर्म इनका देख सकते हैं काफ़ी तगड़ा है। और ये दोस्तों ओडीआई के हैं, ठीक है, डोमेस्टिक ओडीआई जो हुआ था उन उसका रिसेंट फॉर्म है इनका, मैंने लिखा है, तो आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छी मतलब रिसेंट फॉर्म से आ रही है।
उसके बाद दोस्तों अन्नाबेल सदरलैंड देख सकते हैं, right hand bat, right arm medium fast bowling करते हैं। देख सकते हैं टी ट्वेंटी के सोलह मैच में तैंतीस रन सात विकेट इनके नाम है। रिसेंट फॉर्म उतना खास नहीं है, चाहो तो टीम में ट्राई कर सकते हो। मानसी जोशी देख सकते हैं दोस्तों टी ट्वेंटी के आठ मैच में तीन विकेट है, रिसेंट फॉर्म बाईस रन जीरो विकेट, तैंतीस रन दो विकेट, पैंतीस रन तीन विकेट। इंपॉर्टेंट पिक है दोस्तों, खेलती है तो इंपॉर्टेंट रहेगी। स्नेह राणा देख सकते हैं रिसेंट फॉर्म उतना अच्छा खासा नहीं है इनका, बाकी ये काफ़ी अच्छी प्लेयर हो सकती हैं। ठीक है दोस्तों, यहाँ से तनुजा कंवर को देख सकते हैं आप, left hand bat, left arm medium fast bowling कराती हैं। टी ट्वेंटी के पाँच मैच में तीस रन है, सोलह विकेट इनके नाम है। रिसेंट फॉर्म देख सकते हैं काफ़ी तगड़ी बॉलर हैं और डेथ में इवन बॉलिंग भी करा सकती है अगर खेलती है तो। उसके बाद दोस्तों परुनिका सिसोदिया हैं, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलिंग कराती हैं और रिसेंट फॉर्म देख सकते हैं इनका ओडीआई में तीन विकेट, दो विकेट, तीन विकेट, काफ़ी तगड़ी है। अगर खेलती है तो याद रखिएगा दोस्तों परुनिका सिसोदिया काफ़ी इंपॉर्टेंट पिक है। ठीक है, उसके बाद दोस्तों जी जी वरेहम देख सकते हैं, right arm leg break bowling कराते हैं। टी ट्वेंटी के चालीस मैच में बयालीस विकेट इनके नाम है। रिसेंट फॉर्म भी ठीक ठाक है, चाहो तो इनको भी टीम में ट्राई कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, ये हो गया इनका प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन। बेंच के कुछ प्लेयर्स हैं दोस्तों, अगर ये खेलते हैं। चल तो आपको एक बात बता देना चाहता हूँ दोस्तों, डेनेंद्रा डॉट इन अवेलेबल नहीं है तो मैच मिस कर सकती हैं वो। बाकी जितने भी प्लेयर्स हैं उनके आपको रिकॉर्ड आपको टेलीग्राम पे मिल जाएंगे, तो उनको ज्वाइन करना जरूरी है। दोस्तों यहाँ से आपको स्टार्टिंग के ओवर तनुजा कंवर और, और ए गार्डनर करते हुए दिखेंगे। डेथ में आपको ए गार्डनर और मानसी जोशी आपको बॉल करते हुए दिख जाएंगे। ठीक है, तो चलिए दोस्तों अब यहाँ से बात कर लेते हैं मुंबई मतलब एम आई वुमेंस के प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन के बारे में। दोस्तों यहाँ से मोस्ट प्रोबेबली ओपन करने चाहिए यस्तिका भाटिया और हेली मैथ्यूज के साथ। देख सकते हैं यस्तिका भाटिया का left hand bat ball batting कराती हैं और टी ट्वेंटी के पंद्रह मैच में एक सौ छियालीस रन है, बारह का एवरेज है। रिसेंट फॉर्म उतना खास नहीं है इनका। ठीक है, हेली मैथ्यूज देख सकते हैं टी ट्वेंटी के बयासी मैच में एक हज़ार पाँच सौ इक्यासी रन, अड़हत्तर विकेट इनके नाम है। रिसेंट फॉर्म काफ़ी अच्छा है, देख सकते हैं कैप्टनसी की प्रबल दावेदार ये भी रहेंगी। ठीक है, तो याद रखिएगा। अमिला कह आएंगे दोस्तों यहाँ से टी ट्वेंटी के फिफ्टी नाइन मैचेस में छः सौ सत्तावन रन है, सत्ताईस का एवरेज, अट्ठावन विकेट इनके नाम। रिसेंट फॉर्म भी काफ़ी अच्छा है, प्लेयर मस्ट have pick रहेंगी, इसको टीम में जरूर ट्राई करना है। उसके बाद दोस्तों एन सेवियर आएंगे दोस्तों, आ, देख सकते हैं टी ट्वेंटी के एक सौ सात मैच में दो हज़ार चार रन है, चौबीस का एवरेज, नवासी सॉरी सेवेंटी नाइन विकेट इनके नाम है। रिसेंट फॉर्म काफ़ी अच्छा है इनका और इनको भी टीम में ट्राई कर सकते हो, बॉलिंग के साथ आपको बैटिंग भी देंगी। उसके बाद दोस्तों यहाँ से आएंगे हरमनप्रीत कौर, टीम की कैप्टन है, राइट टी ट्वेंटी के का काफ़ी अनुभव इनके पास है दोस्तों। 150 मैच में दो दो हज़ार नौ सौ छप्पन रन है, उनतीस का एवरेज, बत्तीस विकेट इनके नाम है। रिसेंट फॉर्म भी ठीक ठाक है, तो इंपॉर्टेंट प्लेयर बनती हैं। प्रियंका बाला देख सकते हैं दोस्तों, ओडीआई के रिसेंट इनका देख सकते हैं एक सौ अट्ठाईस, सत्तावन, पंद्रह, सत्रह, बावन ओडीआई का उनको रिसेंट फॉर्म है, काफ़ी अच्छी, ये भी बैटिंग कर सकती है, इंपॉर्टेंट रहेंगी। अमनजीत कौर अमनजोत कौर सॉरी, और टी ट्वेंटी के दो मैच में इकतालीस रन है दोस्तों। और ये जो रिसेंट फॉर्म मैंने लिखा है ना ओडीआई के है, ठीक है, ओडीआई के मेंशन किया है मैंने। काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर बनती है, अगर खेलती है तो ज़रूर अदर डिफरेंशियल इनको ट्राई कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों सी टायरन आएंगे, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलिंग कराते हैं। टी ट्वेंटी के छियासी मैच में एक हज़ार छत्तीस रन है, सत्रह के एवरेज, सत्ताईस विकेट इनके नाम है। रिसेंट फॉर्म उतना अच्छा खासा नहीं लगा, लास्ट का मैच काफ़ी अच्छा गया था। बाकी इनको चाहो तो आप टीम में ट्राई कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों यहाँ से पूजा वस्त्राकर आएंगे, right hand bat, right arm medium bowling कराते हैं। टी ट्वेंटी के सैंतालीस मैच में दो सौ इकसठ रन है, तीस विकेट इनके नाम है। रिसेंट फॉर्म भी काफ़ी अच्छा है, इनको टीम में ट्राई कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों इसी वोंग आएंगे, टी ट्वेंटी के नौ मैच में सात विकेट इनके नाम है और रिसेंट फॉर्म देख सकते हो डिसेंट है, चाहो तो टीम में ट्राई कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों हैदर ग्राहम आएंगे दोस्तों, टी ट्वेंटी के तीन मैच में तीन विकेट इनके नाम है और रिसेंट फॉर्म उतना अच्छा खासा नहीं है, बाकी डेथ में बॉलिंग करा सकती है तो इंपॉर्टेंट रहेंगी। यहाँ पे दोस्तों बेंच के कुछ प्लेयर्स अगर कोई भी खेलती है तो मैं आपको टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा दोस्तों। यहाँ से देख सकते हैं स्टार्टिंग के ओवर आपको हैदर ग्राहम और उसके बाद एन सेवियर करते दिखेंगी और डेथ में आपको N Xavier, Heather Graham, Pooja Vastrakar ball करते हुए दिखेंगी। तो ये तो हो गया दोस्तों एनालिसिस की बात। अब एक ठो डेमो टीम बना करके मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। तो दोस्तों विकेट कीपिंग सेक्शन में आपको दिखेंगी बेथ मुनी, यस्तिका भाटिया, दोनों ही अपनी टीम के लिए ओपन करेंगी और एस वर्मा खेलने के बहुत कम चांस है। पी बाल अगर खेलती है तो देख लेना दोस्तों, काफ़ी अच्छी हिटर है ये, ठीक है। यहाँ से दोस्तों विकेट कीपिंग सेक्शन से बेथ मुनी मुझे चाहिए ही चाहिए। यस्तिका भाटिया को अभी के लिए मैं इतना कंसिस्टेंट नहीं लगती तो मैं इनको पिक नहीं कर रहा हूँ। उसके बाद दोस्तों सीधे बैटिंग सेक्शन में देख सकते हैं Dunkley one of the most hitter है और आते ही हिटिंग करती है, तो एज ए हीटर आप इनको ले सकते हो, ठीक है। उसके बाद दोस्तों हरमनप्रीत कौर जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है मेरे लिए, तो ये इनको मैं अपनी टीम में लूँगा। बाकी आपको सी टायरन दिखेंगे, एस मेघना, हरनील देवल भी वन वन से टू डाउन आपको बैटिंग करते हुए दिख जाएंगी। डी हेमलता भी इम्पॉर्टेंट है। और दोस्तों यहाँ पे अमनजोत कौर जो हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट भी हैं। डी गुज्जर और एक कुमारी खेलती हैं तो भी मैं इनको टीम में नहीं लूँगा, ठीक है। दोस्तों अभी के लिए मैंने संकली और एच कौर को लिया है। उसके बाद दोस्तों सीधे ऑलराउंडर सेक्शन में देखते हैं दोस्तों। सेवियर मुझे चाहिए ही चाहिए दोस्तों, अमिला कैर मुझे चाहिए ही चाहिए, गार्डनर भी मेरे लिए इंपॉर्टेंट है और हर्ली मैथ्यूज। तो ये चार प्लेयर दोस्तों ऑलराउंडर सेक्शन से सबके लिए इंपॉर्टेंट होने चाहिए। डॉटिन अवेलेबल नहीं है दोस्तों यहाँ से। और आपको स्नेह राणा यहाँ पे दिखेंगी, एमेला सदरलैंड दिखेंगी, एन बिस्ट कर खेलती भी हैं, तो मैं यहाँ पे दोस्तों इनको नहीं लूँगा, ठीक है। और तो चलिए दोस्तों और आगे देखते हैं।
यहाँ से दोस्तों चार प्लेयर जो मस्ट है इंपॉर्टेंट है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों बॉलिंग सेक्शन में देख लेते हैं। तो बॉलिंग सेक्शन में दोस्तों वरेहम इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इनको अपनी टीम में ज़रूर ट्राई करेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ से एम टी कंवर अगर खेलती है तो मैं इनको टी कंवर को अपनी टीम में ज़रूर लूँगा, ठीक है, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट बन जाती हैं ये। और दोस्तों यहाँ से पूजा वस्त्राकर भी one of the most important pick death में आ सकती है और काफ़ी अच्छी बॉलिंग करा सकती है। दोस्तों यहाँ से आपके पास बॉलिंग सेक्शन में भी दो तीन ऑप्शन है, जैसे कि हैदर ग्राहम को लें, एम जोशी को लें, आई वोंग भी आपके लिए इंपॉर्टेंट बन जाती है, या फिर आप इधर बैटिंग सेक्शन से अगर किसी को लेना चाहें तो यहाँ भी अच्छे से टायरन को ले सकते हैं दोस्तों, ठीक है। बाकी अभी के लिए मैं ना हैदर ग्राहम के साथ गया हूँ। तो दोस्तों ये मेरी अभी के लिए प्रोबेबल टीम है दोस्तों। यहाँ पे मैंने अपनी कैप्टनसी गार्डनर को दिया है और वाइस कैप्टनसी मैंने हेली मैथ्यूज़ को यहाँ पे दिया है, ठीक है। दोस्तों ये एक डेमो टीम है, फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच दोस्तों।